में एमबीबीएस की जो फीस होती है कॉलेज की, वो कितनी होती है?
फाइव गवर्नमेंट की तो बहुत लो होती है लाइक फिफ्टी थाउजेंड या फिर बहुत AIIMS में जाओगे तो कुछ भी नहीं होती है और बहुत कम है।
बट वहां पर होने की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है क्योंकि सीट्स कम होती है। तो मान लो आप प्राइवेट कॉलेज में गए तो वहां पे कितनी फीस होती है?
वन करोड़ सेवेंटी लाख से तो कम है ही नहीं कहीं पर भी मतलब इंडिया में इंडिया में हाँ।
मतलब टोटल खर्चा वहां पे रहना, खाना पीना प्लस कॉलेज की फीस, तो वो एक करोड़ के आसपास आ जाता है खर्चा।
वन सी आर प्लस हाँ। हाँ।
और ये करने के बाद में अगर आप आगे पीजी ना करो, कोई स्पेशलाइजेशन ना करो, सिर्फ यही करो, तो कितनी सैलरी मिलती है?
हाँ।
कुछ नहीं कह सकते।
Forty five thousand forty five depend on state to state.
वहां से निकलने के बाद में जो एवरेज सैलरी आपको मिलती है that is around fifty thousand rupees per month.
Yes sir.
तो अगर ये एक करोड़ रुपए आपके पिताजी के पास में या माताजी के पास में नहीं है और आपने लोन ले लिया है, तो इस लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा नौ परसेंट, यानी साल का नौ लाख रुपए आपको देना है इंटरेस्ट, और आपकी कमाई है साल की छह लाख रुपए, जिसमें से कुछ खर्चे भी होंगे।